Hello everyone, welcome to my YouTube channel JK tutorial. Students, आज हम करने वाले हैं क्लास एट्थ की साइंस का chapter 4, that is materials, metals and non metals, जिसमें आज हम करने वाले हैं physical properties of metals and non metal. लेकिन उससे पहले जो मेरे चैनल पे न्यू है, मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, वो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। So let us start materials, metals and non metals. तो आपको बहुत सारे मटेरियल के बारे में पता होगा, आपके आगे पीछे बहुत सारे मटेरियल्स होते हैं, जैसे कि आपके आयरन के मटेरियल देखे होंगे, एल्युमिनियम के देखे होंगे, कॉपर के देखे होंगे। कुछ मटेरियल जो हैं आपको यहाँ पर टेबल 4.1 में भी दिए गए हैं। ये अपीयरेंस के बारे में बता रहे हैं, हार्डनेस के बारे में बता रहे हैं। आपको यहाँ पे देखिए आयरन, आयरन कैसा होता है, शाइनी होता है, आयरन आपको दिखता है, लोहा आपको पता है, हार्ड भी होता है, ठीक है। कोल, कोल भी आपका क्या होता है, शाइनी ब्लैक कलर का होता है, ज़्यादा हार्ड नहीं होता, आयरन के जितना हार्ड नहीं होता, नॉट वेरी हार्ड। उस तरह सल्फर है आपका, एल्युमिनियम है, कॉपर है। ये मटेरियल आपको दिए गए हैं, इनमें से कुछ आपके मेटल्स होंगे, कुछ क्या होंगे, नॉन मेटल होंगे। तो क्या आप नेम बता सकते हो मटेरियल के जो इनमें से क्या है, मेटल्स हैं? जैसे आयरन आपका मेटल होता है, ठीक है, एल्युमिनियम आपका मेटल होता है। उस तरह मतलब आपको ये बताना है कि कुछ मटेरियल इनमें से मेटल्स हैं, कुछ क्या हैं, नॉन मेटल्स हैं। तो मेटल्स को हम कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, हमें कैसे पता चलता है कि ये मेटल्स हैं, वो नॉन मेटल्स हैं, हम उसको कैसे, उसके बारे में हमें पता कैसे चलता है, हम देखते हैं उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ कि दोनों में क्या डिफरेंस है। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या है मेटल की, हमें वो पता होना चाहिए। केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या है मेटल्स एंड नॉन मेटल की, हमें वो पता होना चाहिए। तो याद रखिए, lustre देखिए, हार्डनेस देखिए, ये सब आपकी क्या होती हैं, फिजिकल प्रॉपर्टी, जो आपको बाहर से ही दिखाई दे जाती हैं कि कोई चीज़ हार्ड है, शाइन कर रही है, लक्ष्य कैसा उसका, ये सब आपको क्या बताती हैं, फिजिकल प्रॉपर्टी बताती हैं। तो इसी के बारे में आज हम रीड करने वाले हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ किसकी, मेटल्स की हैं, नॉन मेटल्स की। तो स्टार्ट, आपने कभी देखा होगा ब्लैक स्मिथ, जिसको लोहार भी बोलते हो आप, वो आयरन को बीट करता है, आयरन के पीस को बीट करता है। जो आर्टिकल जो देखे होंगे आपने, जो आयरन के बने होंगे, जैसे स्पेड हो गया आपका, शॉवल हो गया, एक्स हो गया, कुल्हाड़ी वगैरह, तो क्या आपको कोई चेंज मतलब शेप में इनको कोई चेंज मतलब दिखता है जब आप इनको बीट करते हो? तो मतलब जहाँ इनको कोई ब्लैक स्मिथ ही उसको मतलब बीट करता है, तो क्या इनकी शेप में कोई चेंज आता है? तो क्या आप एक्सपेक्ट करते हो वैसा ही चेंज आएगा अगर आप बीट करोगे एक कोयले के पीस को? मीन्स जैसा चेंज आपको आयरन के पीस को मतलब बीट करने के बाद आ रहा है, क्या वैसे ही सिमिलर चेंज आएंगे अगर आपको कोल को बीट करोगे, कोयले को बीट करोगे? तो चलिए फाइंड करते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे एक एक्टिविटी दी गई है 4.1। एक छोटा सा आयरन नेल ले लीजिए, कील ले लीजिए, एक कोल का पीस ले लीजिए, एक पीस ले लीजिए एल्युमिनियम की वायर का, पेंसिल लेड ले लीजिए। बीट कीजिए आयरन नेल को हैमर के साथ। याद रखिए कि आप खुद को कोई नुकसान आपको ना हर्ट हो जाए। ट्राई कीजिए हार्ड, क्योंकि आयरन को थोड़ा हार्डली हिट करना पड़ता है। हिट हार्ड कीजिए एल्युमिनियम की वायर को भी। रिपीट कीजिए सेम ट्रीटमेंट कोल पीस के साथ और लेड पेंसिल जो पेंसिल की लेड होती है उसके साथ भी। और अपनी ऑब्जर्वेशन जो है रिकॉर्ड कीजिए 4.2 में। तो यहाँ पे देखिए आयरन नेल की शेप में क्या कोई चेंज आएगा, क्या वो फ्लैटन हुआ जब ब्रेक हो गया पीसेस में, वो फ्लैटन हो जाएगा। कोल का पीस के जब आप हिट करोगे, उसको बीट करोगे तो वो ब्रेक हो जाएगा पीसेस पे। एल्युमिनियम की वायर भी आपकी क्या हो जाएगी, फ्लैटन हो जाएगी। उसी तरह पेन लेड पेंसिल है जो वो आपकी ब्रेक हो जाएगी पीसेस में। तो आपने देखा होगा कि शेप जो है आयरन नेल की और एल्युमिनियम वायर की वो चेंज होगी जब हमने उनको बीट किया। तो अगर हम उनको ज़्यादा बीट करेंगे तो वो शीट्स में, पतली पतली शीट्स में चेंज हो जाता है। तो आपको ये पता होगा सिल्वर फॉयल जो होती है जिसे हम यूज़ करते हैं डेकोरेट करने के लिए स्वीट्स, तो आप ये आपको साथ में ये पता होगा एल्युमिनियम फॉयल जो होती है जिसको हम यूज़ करते हैं अपने खाने को रैप करने के लिए, आप लंच लेके जाते हो स्कूल में खाने को रैप करके। यही जो प्रॉपर्टी है मेटल्स की कि जब हम उनको बीट करते हैं उस वो किस में चेंज हो जाती है, थिन शीट्स में चेंज हो जाती हैं, उसे हम कहते हैं मैलिएबिलिटी। याद रखिए what is malleability, the property of metal by which they can be beaten into thin sheets is called malleability. ये एक करैक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है मेटल की। आपने नोटिस किया होगा कि मटेरियल जैसे कोल, पेंसिल लेड हो गया, वो ये प्रॉपर्टी शो नहीं करती, इसीलिए तो क्या हम इनको मेटल्स कह सकते हैं? तो क्या आप होल्ड कर सकते हो, पकड़ सकते हो गर्म मेटलिक पैन को जो विदाउट प्लास्टिक या वुडन हैंडल के हो और आपको कोई नुकसान भी ना हो, आप हर्ट भी ना हो? हो सकता है नहीं हो, क्यों? आप लिस्ट बनाइए कुछ ऐसे एक्सपीरियंस की जहाँ पे वुडन और प्लास्टिक हैंडल जो हैं वो आपको प्रोटेक्ट करते हों हर्ट होने से, हैंडल करते हैं जब आप गर्म चीज़ों को। आपने देखा होगा मोस्टली जो घर पे यूटेंसिल्स होते हैं जहाँ तो उनमें प्लास्टिक के हैंडल होते हैं या वुडन हैंडल लगे होते हैं। इसी एक्सपेरिमेंट एक्सपीरियंस के बेसिस पे आप बता सकते हैं conduction of heat by wood and plastic कि क्या वुड और प्लास्टिक जो हैं वो हीट को कंडक्ट करते हैं, नहीं करते। अगर वो भी हीट को कंडक्ट करते तो हम किसी भी यूटेंसिल्स को हाथ में नहीं पकड़ सकते, वो भी हॉट हो जाते जब आपका यूटेंसिल हॉट होता है, तो इसीलिए ये हीट कंडक्ट नहीं करते। तो आपने देखा होगा इलेक्ट्रीशियन जो होते हैं वो स्क्रू ड्राइवर यूज़ करते हैं, तो कौन से टाइप का हैंडल होता है उनके स्क्रू ड्राइवर में और क्यों? देखिए आपने देखा होगा स्क्रू ड्राइवर जो होता है उसका जो हैंडल होता है वो प्लास्टिक का बना होता है, क्योंकि प्लास्टिक जो है आपके कंडक्ट नहीं करते इलेक्ट्रिसिटी, जैसा कि हमने लास्ट चैप्टर में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है सिंथेटिक फाइबर्स एंड प्लास्टिक में कि प्लास्टिक जो है वो पुअर कंडक्टर होते हैं हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी के।
नेक्स्ट आपको यहाँ पे एक एक्टिविटी दी गई है 4.2 में कि आपको याद ही कैसे आप इलेक्ट्रिक सर्किट बनाते हो ये टेस्ट करने के लिए कि इलेक्ट्रिसिटी जो है पास हो रही है किसी ऑब्जेक्ट में से या नहीं, जैसे यहाँ फिगर 4.2 में दिया गया है, ये इलेक्ट्रिक टेस्टर बनाया गया है। तो आपने ऑलरेडी ये जो है ये परफॉर्म किया हुआ है, अपनी क्लास सिक्स में ये एक्टिविटी परफॉर्म की गई हुई है। रिपीट कीजिए एक्टिविटी को अलग अलग मटेरियल के साथ जो मेंशन किए गए हैं आपको 4.3 ग्रुप में। ऑब्जर्व कीजिए ग्रुप कि कौन से मटेरियल जो हैं वो गुड कंडक्टर हैं और कौन से पुअर कंडक्टर हैं। तो आयरन रॉड है जो नेल है वो आपका गुड कंडक्टर है, वो हीट को कंडक्ट करता है, इलेक्ट्रिसिटी को भी कंडक्ट करता है। सल्फर कंडक्ट नहीं करेगा, गोल्ड पीस कंडक्ट नहीं करेगा, कॉपर वायर कंडक्ट करेगी। तो आप इसी में से ऑब्जर्व करोगे कि जो आयरन रॉड है, नेल है और कॉपर वायर है, ये गुड कंडक्टर होते हैं, लेकिन जो सल्फर पीस होता है, जो कोल पीस है, ये क्या है आपके पुअर कंडक्टर हैं, इसमें से इलेक्ट्रिसिटी जो है वो कंडक्ट नहीं करेगी। तो आप कहाँ से फाइंड करोगे यूज़ किसका, एल्युमिनियम और कॉपर वायर का। मीन्स आप कहाँ बता सकते हो कि एल्युमिनियम और कॉपर वायर का यूज़ कहाँ पे होता है। आपने अपने वायर्स देखी होंगी, कोल के वायर्स देखी हैं कभी? मीन्स की जो वायर्स होती हैं, कभी उनमें वायर्स, प्लास्टिक की वायर्स तो ऐसे देखी होंगी, कभी कोल की वायर देखी हैं? नहीं देखी होंगी। तो प्रॉपर्टी मेटल की जिसमें उसको हम ड्रा करते हैं वायर्स में, उसे हम कहते हैं डक्टिलिटी। वायर्स में आपने देखा होगा मोस्टली जो हम इलेक्ट्रिक सर्किट की जो हमारी वायर्स होती हैं, कहीं पे एल्युमिनियम की वायर्स होती हैं, कहीं पे आयरन की होती हैं और कहीं पे कॉपर की होती हैं, वहाँ पे यूज़ की गई होती हैं। तो मीन्स ये भी एक प्रॉपर्टी है मेटल की कि हम उनको ड्रा करके उनकी वायर्स बना सकते हैं। डक्टिलिटी प्रॉपर्टी, इसका नाम है डक्टिलिटी। याद रखिए हम मेटल्स को बीटन करके शीट्स में भी ड्रा कर सकते हैं, उस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं मैलिएबिलिटी। और हम मेटल्स को मतलब उसके वायर्स भी ड्रा कर सकते हैं, इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं डक्टिलिटी। तो कभी आपने नोटिस की डिफरेंस जो होती है साउंड में जब ड्रॉप होता है, आयरन शीट ड्रॉप होती है, प्लेट जो है आयरन की ड्रॉप होती है, कॉइन जब का मेटल का ड्रॉप मतलब नीचे गिरता है, कोयला गिरता है फ्लोर पे, तो अगर नहीं की तो ट्राई कीजिए, तो क्या आपको कोई डिफरेंस मिलेगी इनकी साउंड में जो प्रोड्यूस हुई हैं? तो आप देखना कि जब मेटल कॉइन को या आयरन की प्लेट को या शीट को जब भी ये नीचे गिरेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा आवाज़ आएगी, लेकिन कोल का पीस जो है नीचे गिरेगा तो इतनी ज़्यादा आवाज़ नहीं आएगी। ज़्यादा आवाज़ किसके केस में आएगी? आपके मेटल कॉइन के केस में और आयरन शीट या प्लेट के केस में। आपने कभी वुडन बेल्स देखी हैं टेम्पल्स में? तो अगर है तो अपना रीज़न दीजिए। देखिए जो थिंग्स जो हैं मेटल्स की बनी होती हैं वो रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस करती हैं जब हम उनको ज़्यादा ज़ोर से स्ट्रक करते हैं। सपोज़ कीजिए दो बॉक्स हैं, सिमिलर दिखते हैं, एक वुड का बना हुआ है, दूसरा मेटल का बना हुआ है, तो आप क्या बता सकते हैं कि कौन सा जो बॉक्स है वो मेटल का है, उनको स्ट्राइक करने के बाद दोनों बॉक्स को स्ट्राइक कीजिए, ठीक है। तो देखिए जो आयरन मेटल का बना होगा वो साउंड प्रोड्यूस करेगा, लेकिन जो वुड का बना हुआ होगा वो इतनी ज़्यादा साउंड प्रोड्यूस नहीं करेगा। इवन कि जो मेटल की चीज़ बनी होती है उसकी साउंड जो होती है थोड़ी देर तक आपके ईयर में गूंजती रहती है, लेकिन वुड के साथ ऐसा नहीं होता। तो इसका मतलब कि मेटल क्या प्रोड्यूस करते हैं, आपको रिंगिंग साउंड भी प्रोड्यूस करते हैं, इसलिए उन्हें क्या कहते हैं, सोनरस। ये आपकी थर्ड फिजिकल प्रॉपर्टी आ गई आपकी। Metal are malleable, metals are ductile, metals are sonorous, sound भी प्रोड्यूस करते हैं। मटीरियल जो मेटल्स से के अलावा और भी मटीरियल होते हैं वो सोनरस नहीं होते। जब आप परफॉर्म करेंगे इन एक्टिविटीज़ को तो आप कह सकते हैं कि कुछ मटीरियल्स थे हार्ड थे, हार्ड थे, ठीक है, लस्टर थे, शाइनिंग अपीयरेंस थी, मैलिएबल थे, डक्टाइल थे, सोनरस थे, साउंड भी प्रोड्यूस करते थे और गुड कंडक्टर थे हीट और इलेक्ट्रिसिटी का। तो वो मटेरियल जो जनरली पोजेस करते हैं, ये सब प्रॉपर्टी जिनके अंदर होती है उन्हें हम क्या कहते हैं, मेटल्स कहते हैं। मीन्स वो मटेरियल जो हार्ड होते हैं, लस्ट्रस होते हैं, मैलिएबल होते हैं, डक्टाइल होते हैं, सोनरस होते हैं, गुड कंडक्टर होते हैं हीट और इलेक्ट्रिसिटी के, उन्हें हम कहते हैं मेटल। तो एग्जाम्पल मेटल के कौन से आए हमारे, आयरन हो गया, कॉपर हो गया, एल्युमिनियम हो गया, कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, ये सब हमारे किसके एग्जाम्पल हैं, मेटल के। और दूसरी साइड वो मटेरियल जैसे कोल हो गए, सल्फर हो गए, जो सॉफ्ट होते हैं, उनकी अपीयरेंस डल होती है, वो ब्रेक हो जाते हैं पाउडर में, ठीक है। जब हम उसको टैप करते हैं, जब बीट करते हैं हैमर के साथ, वो सोनरस नहीं होते, वो पुअर कंडक्टर होते हैं हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी के। उन मटेरियल्स को आप कहते हैं Non-Metals. और नॉन मेटल्स में कौन आता है, सल्फर हो गया आपका, कार्बन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, फास्फोरस हो गया, ये सभी एलिमेंट आपके नॉन मेटल्स में आते हैं। तो ऐसे तो हमने देखा कि मेटल्स आर जनरली हार्ड, ठीक है, लेकिन कुछ ऐसे मेटल्स भी हैं जैसे आपका सोडियम और पोटेशियम जो है ये सॉफ्ट होते हैं, इनको आप नाइफ के साथ भी कर सकते हो। दूसरी साइड मरकरी एक ऐसा मेटल है, अकेला ऐसा मेटल है जो आपको लिक्विड स्टेट में मिलता है, वो भी रूम टेम्परेचर के। तो ये एक्सेप्शन केस है, ये आपने याद रखना है। कुछ ऐसे मेटल हैं जो सॉफ्ट होते हैं जैसे कि आपका सोडियम और पोटेशियम हो गया, और हम मेटल्स हम मोस्टली बोलते हैं सॉलिड होते हैं, लेकिन एक एक्सेप्शन केस है, कोई एक मेटल ऐसा है, अकेला एक ऐसा मेटल है जो क्या होता है, लिक्विड होता है, वो भी रूम टेम्परेचर में, कौन सा है वो, मरकरी है। तो आज हमने डिस्कस की physical property metals and non metals की, जिसमें हमने बताया कि मेटल्स क्या होते हैं, मैलिएबल्स होते हैं, हम उनको शीट में ड्रा कर सकते हैं, वो हार्ड भी होते हैं, उनकी अपीयरेंस शाइनी होती है, वो साउंड भी प्रोड्यूस करते हैं, सोनरस होते हैं, साथ में वो डक्टाइल होते हैं, उनको वायर्स भी ड्रा कर सकते हैं, ये सब प्रॉपर, और साथ में good conductor of heat and electricity भी होते हैं। तो ये सारी प्रॉपर्टी हमें बताती है कि क्या डिफरेंस है मेटल्स और नॉन मेटल, क्योंकि नॉन मेटल ऐसी कोई प्रॉपर्टी शो नहीं करते, ना ही वो शाइनी अपीयरेंस होती है, ना ही हम उनकी शीट्स वगैरह ड्रा कर सकते हैं, ना ही हम उनकी वायर्स बना सकते हैं, और ना ही वो अच्छे कंडक्टर, गुड कंडक्टर नहीं होते हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी के। तो ये तो था हमारा आज का टॉपिक। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया हो।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो जो है वो टाइम टू टाइम मिलती रहें। Thank you.